अंग्रेज 1857 की जो घटना थी उसको म्यूटी नहीं कहते थे और हम उसको फर्स्ट वार अप इंडिपेंडन्स अजादी की पहली लड़ाई के थे 1857 में पहली बार अंग्रेजों के खिलाफ हिंदू, मुसल्मान, सीख, इसाई सब एक साथ खड़े होके लड़े थे हिंदुस्तान का एक विजन बना था हाई चारे का दोस्ती का मित्रता का एक साथ चलने का कुछ साल बार सौथ आफ्रिका में गांदी जी कौर्ट केस लड़ने गए, जीते और उनको एक बात गहराई से समझाएं, सक्ता में और सच्चाई में फरक हो सकता है, ये ज़रूरी नहीं है कि हर बार जिसके पास सकता है उसके पास सच्चाई है, ये भी हो सकता है और होता है, कि जिसके पास सकता होती है, उसके पास सच्चाई नहीं होती है, और ये बात गहराई से गांदी जी समझे, और यहां बिहार आएच और पारन आएगा, मैंने फूटो देखी, संक आफरिका में मेहनदा सूप पहलती थे, यहां आएग और जन्ता के बीच में जाकर उनसे मिल गए, लड़ाई शुरू की, राश्टर पदी जी आज मुझे बता रहे थे, कि पहले सोच थी, कि अजाड़ी की जरूरत नेएगा, पहले सोच थी, कि हम अंग्रेजों के साथ, हम अंग्रेजों के राज के साथ जी सकते हैं, मगर जब गांधी जी ने सक्चाई देखी, चालिया अवना बाग देखा, तो रहों ने अपना मन बना लिया, आजादी के बिना हिंदुस्तान आगे नहीं जा सकता है, अब हमारे ये बड़ा नाच्रल कदब है, हमारे पास आजादी है, हमारा किरंपा है, तो हम इस बात को सोच भी नहीं सकते हैं, कि ऐसा भी एक समय था, जब हिंदुस्तान के लोग कहते थे, कि हाँ हमें थोड़े और राइफ्स दो, मगर हम आपके साथ, आपके राज के साथ हम जी सकते हैं, मैं आपसे सवार पूछना चाहता, जालिया वाना भाग में, क्या हिंदु मरे थे, क्या मुसल्मान मरे थे, क्या सिख मरे थे, या हिंदुस्तान मरे थे, तो जो भी गांगी जी ने किया, हिंदुस्तान की जन्ता को जोड़ने के ले किया, हिंदु मुसल्मान से, इसाई हर जाग के लोगों को जोड़ने का ताम किया, उनके सीरे में जो तीन गोलिया लगी थी, वो इसलिए लगी थी, कि को हिंदुस्तान को जोड़ने की कोशिश कर दे थे, क्योंकि वो समझते थे, कि यह जो अपरा रखतिनंगा है, यह सिर्फ एक तप्ले का पीस नहीं है, इस तिनंगे के पीछे रिष्टे है, इस तिनंगे के पीछे भाई चारा है, प्यार है, और वो समझते थे, कि अगर हिदुस्तान में हमारे लोग एक तूसरे से लड़ेंगे, तो जल्दी से ऐसा समय आ जाएगा जब यह तिरंगा हमारे देश के उपर नहीं रनाएगा, और इसके लिए उन्होंने अपनी जिंदगी दिए, सब लोगों गए एक किया, और यहाँ जो आए हैं हमारे स्वतंत्रतासंगा में, आप से इस बात को कोई बैतर नहीं समझ सकता है, आँकी एज हो गई है, आप दिख रहे हो, कम से कम, 80 साल के हो, मकर तब भी देश के कोने कोने से, आप इस तरंगे के लिए यहां आए हो, तो मैं दिल से आपना धन्यवाद करना चाहता हूँ, गांधी जी की जो बिचार धारा है, उन नहीं नहीं, हमारे धरम में, गीता में, उपने शक्र, सक्चाई के बारे में लिखा हुआ है, हिंदू होने का मतलब, सक्चाई की रक्षा करने का मतलब है, और इस धर में कुछ है ही नहीं, हर किताब में लिखा है, कि हरे व्यक्ति का आज़र करो, जहां भी तुम्हें अन्याई दिखता है, उसके फिलास पड़े हो जाओ, सत्य बोलो, और सत्यकी रक्षा करो, गांधी जी ने सिरफ इस विचार्धारों को आगे बढ़ा लें, इस देश में डर मिटाया, पहले बार जब वो चमपरन आए, दर था, अगर आप उनकी चित्ती पढ़ेंगे, अंग्रेज हमारे उपर इसले आए, क्योंकि हिंदुस्तान दरा हुआ था, आत्म विश्वास नहीं था, गांधी जी ने कि चमपारन ते किसानों को कहा, सत्य तुम्हारे साथ है, डरने की कोई जरूरत नहीं है, अंग्रेजों के पास सत्ता हो सकती है, मगर सत्य तुम्हारे पास है, तुम्हारी ही जीतो, और यही हुआ, यह देश सत्ते का देश है, और चाहिए किसी के पास भी सत्ता हो, अगर वो इस देश, में नफरत फिलाने की कोशिश करेंगे, अगर वो इस देश को डराने की कोशिश करेंगे, तो यह देश उस बाद को मानने के लिए त्यार नहीं होगा, निपीश जी, लालू जी, आपने मुझे यहां बुलाया, आपका मैं दिल से, धन्यवाद करना चाहता हूँ, जो हमारे यहां, स्वतंत्रता संद्रामी है, आप जन्ता है, आपका मैं दिल से, बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ, नमस्कार, जैभिक,